Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज हम जानने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होम्योपैथिक मेडिसिन oleum santali के बारे में। oleum santali मतलब सैंडलवुड ऑयल से बनाई जाने वाली एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन है। जो सैंडलवुड होता है मोस्टली साउथ इंडिया में पाया जाता है और इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, इसकी जो हीलिंग प्रॉपर्टीज़ हैं, वो सदियों से जानी हुई हैं। इसका जो ऑयल होता है बहुत ही ज़्यादा एरोमेटिक होता है और एक वॉलेटाइल ऑयल होता है, मतलब इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है और ये वॉलेटाइल होता है, खुद ही इसका जो ऑयल होता है वो इवेपोरेट हो जाता है। अगर हम इसकी प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं। मेनली ये काम करता है स्टिमुलेंट का, एक्सपेक्टोरेंट का और डिसइंफेक्टेंट का। अब तीनों का मतलब हम समझ लेते हैं। तो एक्सपेक्टोरेंट का मतलब हुआ कि अगर खांसी बलगम हो रही है तो उसको निकालने का काम करती है, शरीर में किसी तरह की गंदगी इकट्ठी हो गई है उसको काम करती है, उसको साफ करने का काम करती है, और अगर हमारे बॉडी पार्ट्स ढीले पड़ गए हैं तो उनको, उनके एक्शन को बढ़ाने का काम करती है, स्टिमुलेंट का काम करती है। तो एक एक करके हम उन पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं जहां पर आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं, जहां का, जहां पर इसका उपयोग बहुत अच्छा रहता है। तो सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है कफ। अगर ड्राई हैकिंग कफ है, सूखी खांसी है लेकिन बलगम काफ़ी सूखा है लेकिन छाती में अड़ा रहता है, निकलता नहीं है। जैसे कि छोटे बच्चों में जब वो जोर नहीं लगा पाते हैं, खांसी करना उनको नहीं आता है या उनके अंदर इतनी ताकत नहीं होती है, तो बलगम बार बार छाती में फंसता रहता है, बच्चा बोलते बोलते खांसी आ जाती है, खांसी करते करते वॉमिट आ सकता है, लेकिन वो कफ को बाहर नहीं निकाल पाते। या बड़ों में जब उनकी ओल्ड एज के कारण या वीकनेस के कारण बहुत ज़्यादा चेस्ट में बलगम भर गई है और उस बलगम को निकालने की ताकत नहीं है, तो उन केसेस में अगर हम इसके, इस मेडिसिन को हम देते हैं तो बहुत अच्छी तरह से सारी बलगम को एक्सपेक्टोरेट करने में हेल्प करती है। इसी से मिलती जुलती मेडिसिन जो जस्टिसिया अथाडोडा है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जहां पर ये बहुत उपयोगी मेडिसिन हो जाती है वो है स्किन डिसऑर्डर्स में। स्किन में अगर आपको एक्ने की प्रॉब्लम हो रही है, मतलब बार बार आपको कील मुहासे हो रहे हैं, चाहे किसी भी तरह के कील मुहासे हो रहे हैं, उसमें बहुत उपयोगी मेडिसिन है। साथ के साथ अगर आपको डिस्कलरेशन हो रही है, जो आपका फेस है वहाँ पर बार बार जो कहीं धब्बे हो रहे हैं, काले धब्बे हो रहे हैं या आपको एक्ने के मार्क्स पड़े हुए हैं, उनको हटाने में भी बहुत उपयोगी है। क्योंकि हम जानते हैं कि शुरू से ही हमारे घरों में जो है चंदन की पाउडर की जो है उपटन बनाई जाती थी, क्योंकि इसके सबको ही शायद पता रहा होगा कि इसके अंदर कितनी ज़्यादा उपयोगी एरोमेटिक और हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो फेस को ग्लो देने के लिए, फेस की जो एजिंग है उसको कम करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक्ने के प्रॉब्लम हो, दाग धब्बे हो, उनको हटाने के लिए और जो एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करने के लिए भी ये उपयोगी बहुत मेडिसिन है। इसके अलावा वार्ट्स के केसेस में भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको शरीर में कहीं पे वार्ट्स हुए हैं तो जो उसका कॉन्स्टिट्यूशन ट्रीटमेंट चल रहा है उसके साथ साथ में अगर आप oleum santali के मदर टिंचर को लेते हैं तो काफ़ी जल्दी और काफ़ी अच्छे आपको रिजल्ट मिलते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं जहां पर ये बहुत उपयोगी मेडिसिन है, वो है ब्लैडर के इन्फेक्शन में, यानी सिस्टाइटिस में। अगर आपको मूत्र की जो थैली होती है उसमें इन्फेक्शन हो जाता है तब आपको जलन हो सकती है, आपको बार बार पेशाब आने की प्रॉब्लम हो सकती है, या पेशाब में रुक रुक के आती है, रुकावट होती रहती है। तो ऐसे केसेस में जब आपको यूटीआई की प्रॉब्लम बार बार हो जाती है, सिस्टाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है, तो ऐसे केसेस में भी ये मेडिसिन बहुत उपयोगी है, क्योंकि इसका जो एक प्रॉपर्टी होती है ठंडेपन की, ठंडा हम जानते हैं कि जो चंदन की लकड़ी होती है बहुत ठंडक देने वाली होती है, तो यूटीआई में बहुत ज़्यादा जलन होती है, तो इसीलिए ये मेडिसिन बहुत ज़्यादा उपयोगी हो जाती है। जब जलन के साथ पेशाब आती है तो सिस्टाइटिस के हर केस में बहुत ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन हो जाती है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है इसका यूरिथ्रल स्ट्रिक्चर। अगर पेशाब की जो नली होती है उसमें किसी तरह की रुकावट आ रही है, उसकी जो नली है वो पतली हो गई है, फ्लो बहुत कम हो गया है, जोर लगा करके आपको पेशाब पास करना पड़ता है, पेशाब की धार बहुत पतली हो गई, कम हो गई है, तो इन सभी केसेस में जब यूरिथ्रल स्ट्रिक्चर आपको हो रहा हो, चाहे किसी भी रीजन से आपको यूरिथ्रल स्ट्रिक्चर की प्रॉब्लम हो रही हो, चाहे कैथेटर लगाने के बाद प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई हो, किसी भी तरह के इंस्ट्रूमेंटेशन के बाद आपको यूरिथ्रल स्ट्रिक्चर की प्रॉब्लम हो गई हो, तो वहाँ पर भी ओलियम सैंटलम बहुत ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन है। इसके अलावा अगर आपको गोनोरिया या सिफिलिस, तो फ्रेंड्स ये दो इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स होती हैं जिसको हम एसटीडी की कैटेगरी में काउंट करते हैं। एसटीडी मतलब सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़। अगर आपने अनसेफ रिलेशन बनाए हैं, उसके बाद आपको रिलेशंस बनाने के बाद आपको ऐसी प्रॉब्लम हो गई है जिसमें डिस्चार्ज होता रहता है, सेमिनल डिस्चार्ज होता रहता है और काफ़ी ज़्यादा म्यूकस का डिपॉजिट होता रहता है, तो ऐसे केसेस में गोनोरिया चाहे हो जो कि एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, या सिफिलिस हो जो अगेन एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो ऐसे केसेस में जब डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा हो रहा तो उसको ख़त्म करने के लिए साथ के साथ जो एक बैड इफेक्ट होता है वो आपके शरीर पे जो आता है एसटीडी का, उसको ख़त्म करने के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन है। इसके अलावा मेल सिम्टम की अगर बात करें, मेल सेक्सुअल इशू की बात करें, तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने को मिलता है, इसमें जो इरेक्शंस होते हैं काफ़ी ज़्यादा पेनफुल होते हैं। पेशेंट जब भी रिलेशन बनाने की कोशिश करता है उसमें इरेक्शंस बहुत ज़्यादा पेनफुल होते हैं, उसको पेनाइल इरेक्शंस में प्रॉब्लम होती है, तो उस केसेस में भी अगर आप इस मेडिसिन को देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है। इसके अलावा जेनिटल स्वेलिंग के केसेस में भी बहुत ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन है। अगर मेल्स के केसेस में टेस्टिकुलर स्वेलिंग हो गई है वहाँ पे उपयोगी मेडिसिन हो जाती है। तो ये सारी पॉइंट्स हैं जहाँ पर आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। अगेन हमने जाना कि ये जो मेडिसिन है इसका जो एक्शन होता है मेनली जेनिटो यूरिनरी पे होता है, मतलब सेक्सुअल ऑर्गन्स या आपके जो ब्लैडर से रिलेटेड इश्यूज हैं, आपके जो किडनी से रिलेटेड इश्यूज हैं, या आपके जो यूरिनरी सिस्टम से जो रिलेटेड इश्यूज हैं, उसमें ये ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन होती है। अब हम बात करते हैं इस मेडिसिन को लेने का तरीका।
तो फ्रेंड्स, इस मेडिसिन को मैंने बताया कि मदर टिंचर फॉर्म में लेना है, तो आपको मदर टिंचर फॉर्म में इसकी 10 बूंदें आधे कप गुनगुने पानी में डाल के लेना है। इस मेडिसिन को दिन में 2 बार, दिन में 3 बार लिया जा सकता है। मेडिसिन को लेने के आधे घंटे आगे पीछे आपको खाना नहीं खाना या मुंह में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं रखनी है जिससे इसका असर खत्म हो जाए, यानी कि कोई भी बहुत ज़्यादा महक वाली चीज़, कोई भी ज़्यादा एरोमेटिक चीज़। और एक इंपॉर्टेंट बात जो इसके बारे में आप ज़रूर जान लें वो ये है कि अगर आप प्रेगनेंसी में हैं, अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं, फिर भी आपको बार बार यूटीआई की प्रॉब्लम होती है, तभी भी इस मेडिसिन को लिया जा सकता है। ये उस स्टेज में भी बहुत ज़्यादा सेफ मेडिसिन है जहाँ पर और दूसरी मेडिसिन आप नहीं ले सकते हैं, तो उस केस में भी आपको इसकी 10 बूंदें थोड़े से पानी में डाल के आपको लेनी है। और फ्रेंड्स, इसको जो अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं उसके कारण आपको यूरिन में प्रॉब्लम हो रही है, थायराइड के पेशेंट हैं, आपको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, तो कोई भी प्रॉब्लम अगर आप है तभी भी आप इस मेडिसिन को सेफली ले सकते हैं। इसमें किसी भी तरह की ऐसी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी और पूरी तरह से आपके लिए अच्छी मेडिसिन है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी oleum santali homeopathic medicine के बारे में। आई होप कि जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने इस टॉपिक पे आपसे शेयर किया आपको पसंद आई हो और ये वीडियो आपके काम की हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने नहीं किया हो। Wishing you very good health. Thanks for watching.